आज हम पढ़ेंगी यूनिटेरी मेथोड की बारे में टॉपिक नंबर है 20 ठीक है और एक एक नियम होता गया है एक एक नियम गणित की वो संक्रिया है जिसमें किसी एक वस्तू का मान गयाद करके बहुत सी वस्तूओं का मान गयाद गया जासे है जैसे मैं एक एक जामपल बताता हूँ कि 5 पेनो का मुले किदने रुपे है 20 रुपे है तो 100 पेनो का मुले याद करके जैसे कि हमारे पास में ये पश्चन है कि 5 पेनो का मुले 20 रुपे है तो 100 पेनो का मुले याद करना है ठीक है यहां पे देखें मैंने क्या बोला था मैंने डेफिनेशन के अपूर्टिंग ये बताया था कि एक वस्थू का अगर मुले ग्याद किया जा सकता है उसके बाद हम जितनी भी पूछे उधने से मल्टिप्लाइ करके हम इसको ग्याद कर सकते हैं तो मैंने क्या बोला था सबसे पहले एक वस्थू का मुले ग्याद करेंगे यानि कि यहां पर एक पैन का मुल्य जाद करें, यहां से देखिएगा एक पैन का मुल्य, एक पैन का मुल्य, तो एक पैन का मुल्य निकालेंगे, तो जो हमारे पास में जो टोटल रुपे हैं या भी टोटल वैल्यू है, उसमें जो वस्तु की संक्या है, उसका भाग देंग अभी मुझे जो टार्गेट मिला था वो ये था कि 100 पैनों का मुल्य याद करना है तो repeat कर देना 100 पैनों का मुल्य बराबर वस्तूओ की संख्या गुणा 1 पैन का मुल्य बराबर कितना आदिया 400 रुपे मेरी बात समझे आप ये भी आप रुपे बें यहां से एक फोर्मुला बना देता हूँ चलो ठीक है यहां से एक फोर्मुला मैं यही देख लीजी आप अगर आपको अनेको वस्तूओ का मुल्य ग्याद करना है तो आपके पास वस्तूओ की संख्या होनी चाहिए और गुणा एक फोर्मुला मैंने वर्मली बता दिया है अब 6-7 इस पे जो डिपेंड कॉश्शन है वो करते हैं उससे ज़ादा बेड़ आपको समझ में आएगा पहले एक कहा है कि अब जहाँ है देखते हैं यहां से जो पहला कुशें है वो देखो एकजामपल नम पर एक ऐसे खॉशन ऐसे चामपल लिए है मैंने जिससे का कि आपका जो तो यहां से देखिए जो पहला कोशन है चार कलमों का मुले आपके पास पैंसिल है 12.40 रुपे है तो तीन कलमों का मुले जाता है इसका जो हुर होता है वो यह होता है कि पहले एक का ग्याद करते हैं और जितना पूछा है उसके साथ मुल्टिप्लाइ कर देते हैं तो सबसे पहले यहां से लिखेंगे एक कलम का मुले चार कलमों का तो उपर लिखा हुआ है यह लाइन आपको रिपीट करनी है बराबर किता लिखोगे चार कलमों का मुले बराबर 12.40 रुपे है एक कलम का मुले, एक कलम का मुले ग्याद करेंगे, तो बारा पॉंट चार जिरो और बटे में ये आज़ेगा, ठीक है, इतने रूपे आगे, लेकिन हमें ग्याद कितने का करना है, तीन कलम का मुले, तीन कलम का मुले, बराबर में कितना है, बारा पॉंट चार जिरो, बटे म तो आगया एक का यह जो मैंने निकाला है यह आ गया एक कलम का मुले है तो तीन का कतना हो जाएगा तीन से मरें ठीक है अब इसमें देंगए भाग अब भाग देना अगर आपको आता है तो ठीक है वर année आपको बताता हूं यह 12 है वो नीचे 4 चारती यह 12 पॉइंट का पॉइंट आ जाएगा और 4 एक चार तो यहां पर कितना आ जाएगा 3.10 ठीक है आगे आपके पास में कितने हैं गलत हो गया कहीं पर चुल कोई बात नहीं है यहां से देखिए आगे 3 वस्त हो गाई तो आ रहा है तो देखो क्या है पॉइंट के आगी जितने हैं अक्षर है उधने नीचे एक के आगे 0 लगालो अगर नए हो रहाए तो सीधा कर लो 3 को 0 से गुना गिया 0 3 को 1 से गुना गिया 3 और 3 एकम 3 अभी पॉइंट लगाने की जो प्रोसेस होती है पॉइंट के बार में क कितना आ जाएगा 9.30 अगर आपको इसको प्रूव करना है तो प्रूव करना है तो आप प्रूव भी कर सकते हो कि यह अपना question सही है यह फिकलत है देखो अगर मैं इसमें एक पहन का मुल्य और जोड़ दूगा तो यह कितने पहन का मुल्य हो जाएगा क्योंकि यह 3 क्लम का मुल्य तो आपके पास कितना है जोड़ो इनको यह 4 हो गए और 9 के बाद 10 11 और यह 12 यानि यह 3 का तो यह था एक गलंग का मुल्य यह था तो टोटल कितना हो गया यह नीचे वाला 4 गलंग का और वो का वो मेरा यह था इसका मतलब कुश्चन यहां पर सही होगा जो दूसरा कुश्चन है 20 पुष्टको का मुल्य 200 रुपे है और 200 पुष्टको का मुल्य ग्याद करना है तो लिखो पहले 20 पुष्टको का मुल्य बराबर कितना है 200 रुपे यह पुष्टक का मुल्य बराबर कितना है 200 पुष्टक यह 20 इसके डिवाइड में आजएगा क्योंकि हम पहले 20 का दे रखा है और एक का ज्याद करना है तो यह 20 इवाइड में एग 0 से एग 0 पट गया और यहां से इसमें जब डिवाइड किया जाएगा तो कितना यानि कि एक पुस्तक का मुल्य आपके पास कितना रुपे आ गया, दस रुपे आ गया, और हमें ग्याग कितने का करना है, 200 पुस्तकों का मुल्य, तो बच्चा क्या होगा यहां से, 200 पुस्तकों का हमें ग्याग करना है मुल्य, और एक पुस्तक का मेरे पास में है ये बान, तो कितना आज़े आएगा यहां से, इसको multiply कर दो, 2000 रूपे, समझ में आयाक नहीं आया, 20 पुस्तकों का मुल्य 200 रूपे है, एक पुस्तक का निकाला, तो इसको इसमें divide कर दिया, तो 10 रूपे आगया, एक पुस्तक का मुल्य 10 रूपे आगया, और समझ इसी प्रकार से 200 पुस्तकों को याद करना है, तो एक पुस्तक का मुल्य जो था, उसे multiply गया, और यह आगया to 2000, ठीक है, तीन चाल question और देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, और अगला question देखते हैं, question number third, एक दर्जन के लोगा मुल्य 36 रूपे है, बराबर कितना होता बिच्या, 12 ही कई होती है, यानि कि एक दर्जन में आपका कितना आता है, कितनी क्वान्टिटी होती है, 12, जैसे मैं आपको ये कह दूँ, कि आपको एक मार्केट से पहन लेकर आने, एक दर्जन पहन लेकर आने, ठीक है, आगे चक्ते हैं, एक दर्जेन बराबर कितना हो गया, बारा एकाई हो गया, और यहाँ पर है, यानि कि यह क्या दे रखा है, बारा एकाई काई का मुल्य, या फिर मैं ऐसे कह सकता हूं, बारा केलो का मुल्य दे रखा है, बारा केलो का मुल्य, कितना दे रखा है, 36 हो तो, ओ करना जाएगा बारारती है 36 रूपए ठीक है अब यहां से मुझे ज्याद का करना था मुझे गाद करना था त्यून केलोग का मिल्डे तीन के लोगा मुल्य क घ्याद करना तो 1 के लेगा कितना आया है? 3 और कितने का घ्याद करना है? 3 का तो 3 से मढ़ी का ए 3 दी आ 9 रूप आई बात समझ में यहां से चलते हैं 10 मिटर तार का मुल्य है वो 800 रूपे है तो सबसे पहदे यहां से एक मिटर का ज्यार करते हैं तो कितना आ जाता है? आट सो बटे दस दस मिटर तार का मुले आट सो रुपे उसके बाद लिखना है एक मिटर तार का मुले बराबर कितना जाएगा? आट सो बटे दस यानि कि यहां से कितना आ गया? असी रूपे आ गया ना, उसके बाद हमें क्या करना है, हमें जाद कितने का करना है, अठारा मेटर तार का मुले, बराबर एक मेटर का आया है मेरा असी रूपे, अठारा का जाद करना है, तो अठारा से गुणा करता है, तो इसको जब गुणा किया जाता है, तो कितना आता ह अठारा गुणा में असी, ठीक है, जीरो और जीरो, आठ आठ कितने होगे, चोंसट, ये छे, आठ हेकम आठ और छे कितने होगे, चोदा, जीरो, चार, चार, एक, यानि कितना रुपे आ जाएगा, चोदा सो, चार इस रुपे, आप देखो सीधा करने का तरीका बताता हूं आठ हर कितने होते हैं, जीरो को भूल जाओ, आठ हर कितने होते हैं, चोंसट, का चार, फिर आठ हेकम, आठ, ये छोटे, चोटा, इक जीरो बच गया, ये जीरो यहांपी रबिद में बना हुआ था, इसलिए मैंने आपको ये करके देखाया, और आप ऐसे भी सकते हो, जैस तो यहां से सीधा कूना करो, तीन जिरो को भूल जाओ, इस आर्ट को रू करो तो यह तो यह तो यहां पर यहां पर सब्सक्रत रहा दो डेखते हैं और वीडियो को समाफ्त करते हैं चलिए वीडियो को बढ़ाते हैं आंगे और करते हैं जो हमारे लाज्ट कुश्चन मचे हुई हैं दो और ये दो और कुश्चन आपने कर लिया ना था आपको ऐसा फिल होगा कि हाँ हमें जो एक ही किनियम है यूनिटेरी मेतोड है वो काफी जदा समझ में आ गया ठीक है यह सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि एक पक्वाड़ा एक पक्वाड़ा बराबर कितने दिन होते हैं पंदरा दिन होते हैं या अगर एक सब्ता की बात आ जाए कि एक सब्ता में कितना कम आएगा तो एक सब्ता में कितने दिन होते हैं साथ दिन होते हैं ठीक है लेकिन बा कितने रुपे कमाता है वो, 240 रुपे, तो एक दिन में, आप पूरी लेंग्वेज लिख ले न, एक दिन में कितना कमाएगा, बराबर 240 बटे, 30, 10 से 10, और 38, यानि कि कितना रुपे कमा रहा है, 8 रुपे, हमें ग्याद करना है, एक पकवडा, यानि कि 15 दिन में, 15 डेज में क कितना कमाएगा वो, 8 गुणा 15, 15 कितना होता है, देखो, नहीं आता है न, गुणा करना, 8 पंजे 40, 8 इंकम 8, और यहां पर कितना हुआ था, 8 पंचु चालिस वा था, 8 इंकम 8 और 4 कितना हो गया, बाद, ठीक है, समझ में आया गया यहां तक, ठीक है, आगे चलते है, 4 पें पैंचिलों का जो मुल्ले है, वो आपका कितना है, 20 रुपे है, ठीक है, उसके बाद मैं आपको क्या दे रखा है, एक मिनाट कॉस्चन कहां पे गया, उसके बाद है, दो 10 pen और 8 pencil का जो मुल्ले है वो क्या होगा ठीक है तो यहां पर जो question मेंने highlight किया है वो क्या है अध्हा लगाये अध्हा का मतलब है कि 4 pen का मुल्ले भी 20 रूपे है और 2 pencil का मुल्ले भी 20 रूपे है और आगे question में क्या बोल रहा है तो 10 pen और आठ पैंसिल का मुले ज्याद करना है इसका मतलग क्या है कि पहले आपको ज्याद करना है यहाँ पेन का मुले और यहाँ से एक पैंसिल का मुले उसके बाद यहाँ पे दस पैंसिल का मुले ज्याद करना है और दोनों को एड कर देना है जोड कर देना है ठीक है और वो जो बोड़ देने के बाद में वो आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, तो सबसे पहले करते हैं, देखो, यहाँ पर मैं विटा देता हूँ, आपने लिख लिख लिया होगा, उमीद है आपने लिख लिख लिया होगा, तो सबसे पहले हम निकालेंगे क्या एक पैन का मुल्य चार पैन का मुल्य तो मेरे पास कितना है चार पैन का मुल्य तो मेरे पास है बीस रुपय यहां से एक पैन का मुल्य कितना आजाएगा बच्चा बीस बटे चार बराबर कितना आजाएगा पांच रुपया और हमें कितने पैन का पूचा है दस पैन का मुले पूचा है तो दस पैन का मुले कितना है दस पैन का मुले हो जाएगा दस गुना एक पैन का मुले तो कितना हो गया पचास रुपये ओके आजी चलते हैं Similarly, 2 pencil का जो मुले है, वो आपका कितना है? 20 रुपे. तो Sam क्या हो गया? एक pencil का मुले है, वो 20 बटा 2 और बराबर कितना हो गया? 10 रुपे. लेकिन हमें ज्याद कितने का करना है? 8 pencils का मुले. ठीक है? तो 8 pencil का मुले कितना हो जाएगा? 10 गुणा 8. और बराबर कितना हो गया 80 रूपे तो आगी क्या पूछा था हमें हमें ये पूछा था कि 10 पेन तका 8 पेंचिल का टोटल मुल्ले कितना है यानि कि इसको जोड़ के बताना है तो आपको लिखना है 10 पेन और 8 पेंचिल का मुल्ले बराबर कितना हो गया, पहले 10 पैन का मुले निकाला था वह कहां पैट़ा yeah यह रख कितना उगया, 50 में पच्यास, और प्लस में कितना हो गया, 8 पैंसिल का मुले कितना हो गया? pm3投ी तो यह क्या आ गया रुपे में 8 और 5 कितने होते हैं 15 यानि की 130 रुपे आ गया किसका आ दस पेन और आठ वैनसी का अनुले कितना आ गया 130 रुपे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा ठीक है पसंद आया तो सेर कर देना सब्सक्राइब कर देना और युदा लेना चाओंगा और अगला वीडियो आपको भो जल्दी मि लेगा तब तक के लिए जेहिंग जे वारत जे राजस्तान और राम राम से